नमस्कार दोस्तों, Digital Network Marketing के एक और ट्यूटोरियल वीडियो में स्वागत है आपका। मैं ए आर खान, आपका दोस्त, आपका होस्ट। दोस्तों, आज के इस वीडियो में Network Marketing में ऑनलाइन आपके Branding के लिए किन बातों पे ख्याल रखना जरूरी है उसे बताने जा रहा हूं। क्या आपको करना चाहिए और क्या आपको नहीं करना चाहिए उसे बताने जा रहा हूं, स्पेशली ऑनलाइन आपके खुद के मार्केटिंग के लिए। ध्यान दीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट बातें बताने जा रहा हूं। दोस्तों, अंत में एक और वीडियो टॉपिक मिलेंगे आपको जिसपे आज से आपको प्रैक्टिस करना है वीडियो बनाने में एक्सपर्ट बनने के लिए। शुरुआती तीन चार वीडियो कुछ बेसिक्स के लिए है, खुद के हैबिट डेवलपमेंट के लिए है, एक सही प्लानिंग के लिए है। उसके बाद आपको टेक्निक्स के वीडियो मिलेंगे, टेक्नोलॉजी के कुछ फंक्शंस के वीडियो मिलेंगे आपको, ऑनलाइन प्रोस्पेक्टिंग कैसे किए जाते हैं, ऑनलाइन इनवाइट कैसे किए जाते हैं, how to show the plan online, what are the tools, how to develop team online. तो दोस्तों बने रहिएगा अंत तक, हर एक वीडियो में आपको बहुत फायदा मिलने वाले हैं। दोस्तों, Facebook, Instagram, LinkedIn, YouTube पे क्या अब तक आप यूजर बन के बैठे हो? क्या अब तक सिर्फ आप एंटरटेनमेंट के लिए ही यूज कर रहे हो? अब से आप क्रिएटर बनिए, बिजनेस के लिए यूज करिए। सोशल मीडिया पे सबसे पहले आपका एक इमेज बनाइए, राइट इमेज बनाइए, ऐसी इमेज कि लोग आपसे कनेक्ट हो, ऐसी इमेज नहीं कि लोग आपसे भागे। जैसे कि कोई भी आदमी आपके बिजनेस पे जरा से भी इंटरेस्ट दिखाए, आप उनके पीछे पड़ जाते हो। दोस्तों, हर एक मोमेंट की स्क्रिप्ट होनी चाहिए आपके पास, कब किसे क्या बात करना है, किसे क्या रिप्लाई करना है, किसे क्या शेयर करना है और किससे क्या नहीं करना है। दोस्तों, अगर आप लोगों को अट्रैक्ट कर सकते हो तो जिंदगी में लोगों की कमी नहीं रहेंगे आपके पास। सोशल मीडिया आपको इतना लोग देंगे कि आप सोच नहीं पाओगे, कम समय में आप बहुत कमा पाओगे। तो आपका इमेज किस तरह का होना चाहिए, इस वीडियो में जो भी पॉइंट बताने जा रहा हूं, हर एक पॉइंट आपके दिलो दिमाग में बैठा लेना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपके Online Branding का पहला सीढ़ी है ये। रेगुलर प्रैक्टिस करना, हैबिट बना लेना, आपके बाकी के जिंदगी सफल हो जाएंगे। दोस्तों, आपके ऑनलाइन ब्रांड एस्टेब्लिश करने के लिए आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, तो मेरा पहला पॉइंट है मेक योरसेल्फ अनलर्न फर्स्ट। अब तक ऑनलाइन प्रमोशन से जुड़े, Online Branding से जुड़े जो भी चीजें आपके दिमाग में है उसे खाली करना है। अगर पहले से ही कुछ भर्ती है तो नए चीजों के जगह कहां पे होगा। दोस्तों, एक वीडियो देखा था, बहुत ही शानदार वीडियो था। एक शिष्य अपने गुरु के पास जाते हैं शिक्षा लेने के लिए। गुरु ने उन्हें अपने पास बैठा के एक चाय के प्याले में केटली से चाय देते रहा। प्याले फुल हो गए थे, फिर भी चाय देते रहा। चाय जमीन पे गिर रहे थे, तब शिष्य ने गुरु को रोका कि गुरुजी चाय गिर रहा है, जमीन पे गिर रहा है। गुरु ने कहा, भरी हुई प्याले से चाय गिरेंगे ही।
अगर अब तक आपके दिमाग में कुछ है तो उसे खाली कर लीजिए, तब भी मेरा शिक्षा आपके दिमाग में सही तरीके से एंटर करेंगे। कुछ मल्टीनेशनल कंपनीज भी सिर्फ फ्रेशर्स को ही हायर करते हैं, इंजीनियरिंग कॉलेज, मैनेजमेंट कॉलेज के कैंपस इंटरव्यू के जरिए, क्योंकि ये जो फ्रेशर्स है अपना दिमाग अननेसेसरी यूज नहीं करते हैं। कंपनीज की स्ट्रेटेजीज अच्छी तरह फॉलो करते हैं क्योंकि पहले से ही दिमाग खाली रहते हैं। तो प्याले खाली करना बहुत जरूरी है। ऑनलाइन जो भी नॉलेज है आपका, Facebook, व्हाट्सएप मार्केटिंग का, YouTube का यूज मेरे इस कोर्स के साथ कंपेयर मत कीजिएगा। दोस्तों ये पूरा नए कोर्स है, यही समझना है आपको। अब तक आपने ऑनलाइन क्या किया, क्या कर रहे हैं, उससे कोई मतलब नहीं। अब से आपको क्या करना है, किस तरीके से ब्रांड बड़ा बनाना है, किस तरीके से बड़ी सक्सेस हासिल करना है, उस पर ध्यान दीजिएगा। Next point, most important, ignore political और कम्युनल मैटर। फ्रेंड्स, ऑनलाइन आपका पहचान है आपके सोशल मीडिया के एक्टिविटी। एक अनजान आदमी भी आपके नेचर पता कर सकते हैं आपके सोशल मीडिया प्रोफाइल से, आपके कम्युनिटी से, आपके एक्टिविटी से, किस टाइप के पोस्ट आप करते हो, किस टाइप के पोस्ट पे आप लाइक्स करते हो, किस टाइप के कमेंट्स आप करते हो, आपके एक छवि झलकते हैं आपके सोशल मीडिया प्रोफाइल से। Network Marketing में एक लीडर के तौर पे आप अपना ब्रांड एस्टेब्लिश करने जा रहे हो। सोशल मीडिया में कभी भी ऐसे सेंसिटिव पोस्ट ना करें। आज से पहले अगर आपने किए होंगे तो उसे डिलीट कर दीजिए। कम्युनल और पॉलिटिकल पोस्ट मत करना। अगर कोई आपका फ्रेंड ऐसी पोस्ट बहुत ज्यादा करते हैं उसे अनफ्रेंड कर दीजिए। आप ऐसी पोस्ट जस्ट इग्नोर कीजिए, कभी भी लाइक और कमेंट मत करना। दोस्तों आपके व्हाट्सएप में भी ऐसी वायरल मैसेज बहुत आए होंगे या आते रहे होंगे। जो फ्रेंड ज्यादा ऐसी मैसेज देते होंगे उन्हें ब्लॉक कर दीजिए, जस्ट इग्नोर कर दीजिए। कभी भी ऐसी मैसेज फॉरवर्ड मत कीजिए, वरना आप बहुत ज्यादा लोग खो देंगे। और क्यों खो देंगे वो आपको भी पता है। Next point, morning half an hour exercise. दोस्तों अब आप सोचेंगे कि Digital Network Marketing के साथ मॉर्निंग एक्सरसाइज का क्या संबंध है। फ्रेंड्स, मॉर्निंग एक्सरसाइज भी मेरे इस मैजिकल कोर्स के एक पार्ट है। आप जिम जा सकते हो, आप साइकिलिंग कर सकते हो, आप दौड़ सकते हो, कुछ भी चाहे तो स्पीड से वॉक कर लीजिए। यही आधे घंटे की एक्टिविटी से आपके शरीर से पसीना निकलना चाहिए। इससे आपके ब्रेन सेल एक्टिव रहेंगे, दिन भर आप तंदुरुस्त रहेंगे। आगे जो भी एक्टिविटी दिए जाएंगे आप एक्टिविटी पूरा करेंगे। आप वीडियो बनाएंगे पूरे जोश के साथ बनाएंगे, आप लाइव वेबिनार करेंगे पूरे एनर्जी के साथ करेंगे, आप फोन पे बात करेंगे तो भी पूरे एनर्जी के साथ करेंगे। जब आप फिट रहेंगे, आप तंदुरुस्त रहेंगे, तभी आप जो भी एक्टिविटी करेंगे पूरे स्टेमिना के साथ करेंगे। रोज के आधे घंटे की एक्सरसाइज से आपके हर शब्द में, हर लाइंस में जान दे देंगे, आप पूरी तरह एक्टिव रहेंगे। इससे इग्नोर मत कीजिए। बहुत सारे सक्सेसफुल लोगों के जीवन का स्टडी करके ये पॉइंट लिया हूं मैंने, बहुत सारे बुक्स पढ़ के ये पॉइंट लिया हूं मैंने। Next point, anger free.
आपके गुस्से पे कंट्रोल, गुस्सा आपका जीरो होना चाहिए। सिचुएशन जैसी भी क्यों ना हो, ऑनलाइन प्रमोशन के बाद तरह तरह के लोग आपको कॉल करेंगे, आपको तंग करेंगे, कुछ लोग बहुत ज़्यादा तंग करेंगे, आपको गुस्सा भी आएंगे। गुस्सा आपको नहीं करना है, शांत रहना है। यहाँ गुस्से की वजह से लोग बहुत ज़्यादा बदनाम हो जाते हैं। दोस्तों, ऑनलाइन बदनाम बहुत तेज़ी से फैलते हैं। गुस्सा आपको नहीं करना है, गुस्सा कंट्रोल पे आपकी तरक्की होगा। दोस्तों, ये एक बुक है, seven habits of highly effective people, दुनिया के सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंस करने वाली एक बुक स्टीफन कोवी ने लिखा। यूरोप अमेरिका के मैनेजमेंट स्कूल में पढ़ाए जाते हैं ये बुक। स्टीफन कोवी ने 3000 सक्सेसफुल लोगों से मिलकर तीन साल लगाया ये किताब लिखने में। इस किताब में पहला जो हैबिट है जो कि सभी सक्सेसफुल लोगों में पाया गया है वो है प्रोएक्टिव। किसी भी सिचुएशन में खुद को शांत रखना, एक्टिव रखना, नेगेटिव माहौल में भी अपने आप को पॉजिटिव एनर्जी दे पाते हैं, चाहे घर हो या ऑफिस हो। तो ऑनलाइन सबसे ज्यादा ध्यान रखना है आपके खुद के Branding के लिए। कुछ दिन बाद आपके पास फोन कॉल्स बहुत आएंगे, कोई आपको पकाएंगे, कुछ लोग आपको तंग करेंगे, तरह तरह के सवाल करेंगे, आपको गुस्सा दिलाएंगे। गुस्सा मत होना, हमेशा स्थिर रहिए। किसी का कड़वा शब्द के अगेंस्ट में आपके हंसी झलकना चाहिए, आपके स्माइल झलकना चाहिए। आर्गुमेंट में मत जाइए, जीतने की कोशिश मत कीजिए, सोल्व करने की कोशिश कीजिए, उनके दिल जीतने की कोशिश कीजिए, वरना इस टेक्नोलॉजी के जमाने में किसी को बदनाम करने के लिए ज्यादा समय नहीं लगता। कोई भी एक आदमी चुटकी में हजारों लोगों तक आपका बदनाम पहुंचा सकते हैं, बनी बनी इमारत खत्म हो जाएंगे। तो ego free, anger free networker बनिए। ईगो से हो सकता है आप दुनिया जीत सकते हैं, दिल नहीं। ईगो से हो सकता है आप हिटलर बन सकते हैं, गांधी जी नहीं। Next point, one of the most important point, आपकी कैरेक्टर, आपकी चरित्र। ये कैरेक्टर ऐसी चीज है कि अगर एक बार बदनाम हो गया तो रातों रात लोग रोड पे आ जाते हैं, चाहे कितनी बड़ी हस्ती क्यों ना हो। दुनिया में ऐसी अनेक उदाहरण है। हैशटैग मी टू सबको याद होगा, कितनी बड़ी लेवल पे ट्रेंडिंग हुआ था। हार्वी वाइंस्टन हॉलीवुड के एक जानी मानी प्रोड्यूसर थे, कहा जाए तो हॉलीवुड के बादशाह थे। उनके मैक्सिमम फिल्म ऑस्कार नॉमिनेशन होते थे। अक्टूबर 2017 में एक सेक्सुअल एब्यूज एलिगेशन से रातों रात रोड पे आ गए थे। पूरे दुनिया के एक पावरफुल आदमी को अपने ही कंपनी से इस्तीफा देना पड़ा। विदिन 24 आवर्स वो जितने भी ऑर्गेनाइजेशन से जुड़े थे सभी ऑर्गेनाइजेशन से इस्तीफा देना पड़ा। तो Network Marketing अब डिजिटल Network Marketing हो चुके हैं और आप भी डिजिटली खुद को डेवलप करने जा रहे हो। और इस इंडस्ट्री में मेल से फीमेल ज्यादा है। एक बात जान लीजिए, आप किसी भी लेडी को किस नजरिए से देखते हो, कम्युनिकेट करते हो, उनको बहुत अच्छे से पता चल जाते हैं। खुद को ज्यादा स्मार्ट मत समझिए। इस टेक्नोलॉजी के जमाने में थोड़ी सी भी आपके कैरेक्टर फिसलने पर आपको भारी नुकसान हो सकता है, आप खुद अंदाजा लगा नहीं सकेंगे। तो कैरेक्टर को सुधारना खुद की जिम्मेदारी है, यहां पे कोई कुछ नहीं कर सकता।
दोस्तों, ये पांच पॉइंट में अगर आप खड़े उतरे तो Digital Network Marketing में आपके ब्रांड एस्टेब्लिश कितनी तेजी से होते हैं आपको खुद को पता नहीं चलेंगे। इसे हैबिट बनाइए। तो अब समय है कि आपको मैं वीडियो बनाने सीखने की एक टॉपिक दूं जिसमें आप प्रैक्टिस करें और वीडियो बनाने में मास्टर बने। तो आज के टॉपिक है आपकी ट्रैवल हिस्ट्री। अब तक आप कहाँ कहाँ ट्रैवल किए हैं, किसके साथ ट्रैवल किए हैं, कहाँ पे क्या अच्छे लगे, क्या एक्सपीरियंस हुए हैं, क्या क्या आपने मिस कर दिए हैं। कंटिन्यू 10 मिनट की एक सेल्फी वीडियो बनाइए। कंटिन्यू बोलने की प्रैक्टिस, गलती होने पर भी मत रुकिए, कंटिन्यू कीजिए। तो दोस्तों, होप कि आपको अच्छे लगे। जुड़े रहिए मेरे साथ, मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाइए ताकि मेरे आने वाले हर नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिले और आप सबसे पहले देख सके। तो दोस्तों, आज बस इतना ही, मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।